Hello everyone, welcome to Quant Study. आज से हम लोग अपना क्लास फोर recruitment का जो सिलेबस है उसका जीए का पार्ट कवर करने लगे हैं। मैं आप लोगों को INDIAN GEOGRAPHY पढ़ाने लगी हूँ। ये हमारा सेक्शन 40 मार्क्स का है, सो दैट मीन्स सब सेक्शंस में से ये स्कोरिंग सेक्शन है, इसे आपको अच्छे से करके जाना है एंड कुछ फैक्ट्स याद रखने पे ही आप 40 मार्क्स आराम से ले सकते हैं। मैं, आ, मैं आपको INDIAN GEOGRAPHY और कैपिटल स्टेट ये दोनों साइड बाय साइड करवाने वाली हूँ। कैपिटल स्टेट क्यों? क्योंकि हमारे आपको पता है कंट्री में बहुत सारी स्टेट्स हैं, तो आ, मैं चाहती हूँ कि आपको डेली बेसिस पे दो से तीन स्टेट्स करवाई जाएं ताकि आप उन्हें आराम से लर्न भी कर सकें और आप पर कोई बर्डन भी नहीं रहे। ओके, SAMBHAV सर भी आपको ज्योग्राफी ऑफ J&K शुरू करवा चुके हैं, तो आप साइड बाय साइड मेरी वीडियोस को देखते हुए उनकी वीडियोस भी देखिएगा ताकि आप रिलेट कर पाएँ दोनों ज्योग्राफीज़ में। Okay, so let's start our lecture. Lecture start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे तीनों social media handles that is Facebook, Instagram and Telegram, इन तीनों के भी लिंक्स प्रोवाइडेड हैं, आप प्लीज़ उन्हें जाके ज्वाइन कर लीजिए ताकि चैनल की कोई भी अपडेट्स हों वो आपको वहाँ पे मिल सकें। ये हमारी वीडियोस जो हैं, ये हमारी वीडियोस हर रोज़ चार बजे पोस्ट हो जाएंगी। हर रोज़ चार बजे आपको जीए की वीडियोस प्रोवाइडेड होंगी, तो आप जाके उन्हें ज़रूर देखिएगा और आप को अगर पसंद आती है तो लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। हमारा मेन एम यही है कि हम लोग आपको syllabus well in time cover करवा दें ताकि जब तक आपका एग्ज़ाम हो आपकी अच्छे से हम लोग प्रैक्टिस भी करवा दें। वीकली हम लोग Telegram पे टेस्ट रखने का भी सोच रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग हमें सजेस्ट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में अगर आपकी कोई और भी रिक्वेस्ट है सिलेबस को लेकर, अगर हम लोगों को लगा कि वो हमें कराना चाहिए तो हम ज़रूर करवाएंगे, ठीक है। आज हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट्स देख लेते हैं ज्योग्राफी के, जो कि हमारी ज्योग्राफी जब हम लोग पढ़ते हैं तो बहुत सारी टर्म्स हमारी यूज़ होती हैं जिनका हमें बेसिक मीनिंग नहीं पता होता है। तो मैंने सोचा कि मैं उस जगह से स्टार्ट करवाती हूँ जहाँ से आप लोगों को बेसिक्स क्लियर हो जाएं और जब मैं आपको आगे ज्योग्राफी पढ़ाऊँ तो मुझे आपको हर एक चीज़ जो है वो एक्सप्लेन नहीं करनी पड़े, ठीक है। तो हम एक अलग से लेक्चर ही रख रहे हैं जिसमें मैं आपको सारी जो बेसिक्स हैं ज्योग्राफी के वो कवर करवा दूँगी। सबसे पहले कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। तो ये एक पर्सन थे, इनका नाम था एराटोस्थनस, ठीक है, एराटोस्थनस। और ये पहले ऐसे इंसान थे जिन्होंने ज्योग्राफी वर्ड जो है वो यूज़ किया था। और हमारे जो टॉलमी थे उन्होंने पहली बार इंडिया को वर्ल्ड मैप पर प्रेजेंट किया था, राइट। सो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि अगर आपको स्टैटिक क्वेश्चन कोई आ जाता है तो आप आराम से टिक लगा कर आ सकते हैं उसे। देख लेते हैं टोपोग्राफी, आपने बहुत बारी जब अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ी है तो आपने ये वर्ड देखा होगा।
इसका मीनिंग क्या होता है? जनरली तो ये स्टडी होती है सरफेस की और अर्थ के फीचर्स की, बट हम टोपोग्राफी को जो सरफेस शेप्स या फीचर्स हैं उनको डिस्क्राइब करने के लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब आगे आगे जब मैं आपको टॉपिक्स करवाऊंगी तो आपको पता चलेगा कि मैं बहुत जगह पे टोपोग्राफी यूज़ करूंगी, तो दैट मीन्स कि मैं डिस्क्राइब कर रही हूँ उन सरफेसेस को, या मैं अ, अ, जो वो एरिया है उस एरिया के उन फीचर्स को डिस्क्राइब कर रही हूँ। वही फीचर्स की अगर हम बात करें तो रिलीफ फीचर्स भी हमने बहुत बारी पढ़ा हुआ है ज्योग्राफी में। तो रिलीफ फीचर्स क्या होते हैं? जो भी एक एरिया अगर आपने लिया है उसका जो हाईएस्ट और लोएस्ट एलिवेशन पॉइंट्स होते हैं ना, उसको रिलीफ बोलते हैं। मतलब कि आ, कोई भी माउंटेन्स, आपके रिजेस या फिर आपके प्लाटूज, वैलीज, ये सब जो है आपके रिलीफ फीचर्स में आते हैं, ठीक है। माउंटेन्स और रिजेस जो है आपके हाईएस्ट एलिवेशन पॉइंट्स हो गए, और जो वैलीज होगी वो आपकी लोएस्ट एलिवेशन पॉइंट्स हो गए, ठीक है। अब देखिए कार्टोग्राफी, ये क्या हो गया, एक साइंस है या फिर आर्ट है मैप्स को बनाने की, ठीक है। तो अ, इसका मैंने क्यों यहाँ पे यूज़ किया है, बहुत कई बार क्वेश्चंस ऐसे भी आ सकते हैं कि science of making maps is called what. तो आपको चार ऑप्शंस दिए होंगे और आपको पता होना चाहिए कि उसको कार्टोग्राफी बोलते हैं, ओके। उसी तरह से डेमोग्राफी क्या होता है कि अगर हम किसी भी पर्टिकुलर एरिया की पॉपुलेशन को स्टडी करते हैं कि कितनी डेथ्स हो रही हैं वहाँ पर, कितनी बर्थ्स हो रहे हैं, कौन-कौन से डिजीजेज हैं इस एरिया में, वो सब किस, किस आ, के अंडर आता है, डेमोग्राफी के अंदर, ठीक है। वो डेमोग्राफी बोलते हैं उस एरिया की, ठीक है। अब देखिए इक्वेटर, इक्वेटर क्या है, एक लाइन है जो हॉरिजॉन्टली हमारे अर्थ को डिवाइड करती है टू इक्वल हाफ्स में, ठीक है। क्योंकि इसलिए हमने इक्वेटर को ज़ीरो डिग्री पे आ, किया हुआ है, क्योंकि ये एक अर्थ के सेंटर से लाइन, इमेजिनरी लाइन है जो पास हो रही है और अर्थ को नदर्न और सदर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड कर रही है, राइट। इसलिए इसको ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड भी बोलते हैं। उसी तरह से प्राइम मेरिडियन जो है वो वर्टिकली अर्थ को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर रही है, ठीक है। इस इसलिए इसको ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड भी बोलते हैं। जो हमारा प्राइम मेरिडियन है वो ग्रीनविच से होते हुए गुजरता है, इसलिए इसे कभी-कभी ग्रीनविच मेरिडियन भी बोला जाता है। अब देखिए लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स क्या होते हैं। अभी हमने पीछे अर्थ जो हमारा इक्वेटर था और जो हमारा प्राइम मेरिडियन था उसमें लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड देखा, वो होते क्या हैं। लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड जो होते हैं वो सिर्फ डायमेंशंस हैं अर्थ को डिवाइड करने के लिए एंगुलर बेसिस पे, ठीक है। अगर इक्वेटर आप देखें तो इक्वेटर जो होता है वो ज़ीरो डिग्री से पास होता है, तो जैसे इस पिक्चर में दिखाया हुआ है लैटिट्यूड जो हैं वो हमारे ऊपर और नीचे डिवाइड कर रहे हैं अर्थ को और ज़्यादा, ठीक है। तो हमारा डिग्री वाइज ज़ीरो, फिर ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, फिर ऐसे करके और आगे बढ़ते हुए नाइन्टी डिग्री तक जाता है हमारा लैटिट्यूड, नाइन्टी डिग्री नॉर्थ तक और नाइन्टी डिग्री साउथ तक। नॉर्थ वाले को हम नॉर्थ पोल बोल देते हैं और साउथ वाले को हम साउथ पोल बोल देते हैं, ठीक है। और लॉन्गिट्यूड में अगर आप देखिए तो ये बेस्ड किस पे होते हैं, प्राइम मेरिडियन में। जैसे प्राइम मेरिडियन वर्टिकली प्लेस्ड होता है अर्थ पे, वैसे ही जो लॉन्गिट्यूड होते हैं वो भी वर्टिकली होते हैं और अर्थ को वापस से एंगुलर डिग्रीज में डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो अब लॉन्गिट्यूड्स अगर आप देखें तो लॉन्गिट्यूड जो होता है वो 180 डिग्री तक मूव, 180 डिग्री तक इनका एक्सटेंड होता है, जबकि लैटिट्यूड का सिर्फ 90 डिग्री तक होता है, ठीक है। तो अगर आप ये देखें तो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में बहुत कन्फ्यूजन हो सकती है आपको, तो मैं आपको बता देती हूँ। लैटिट्यूड मतलब जो लेटी हुई लाइंस, ठीक है, और लॉन्गिट्यूड मतलब जो नूडल्स की तरह लंबी लंबी लाइंस हों, ठीक है। तो लैटिट्यूड मतलब क्या, लेटी हुई लाइंस, और लॉन्गिट्यूड मतलब क्या, लंबी लाइंस, ठीक है। तो इससे आपको कभी नहीं भूलेगा लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड क्या होता है। अब देख लेते हैं हेमिस्फेयर। हमने हेमिस्फेयर भी पढ़ा था पीछे। तो हेमिस्फेयर क्या होता है कि अर्थ की सरफेस को हाफ करना, ठीक है। तो अर्थ के फोर हेमिस्फेयर्स हैं। जो हमारा इक्वेटर है वो अर्थ को नदर्न और सदर्न हेमिस्फेयर में डिवाइड करता है, ठीक है। और जो प्राइम मेरिडियन है वो अर्थ को ईस्टर्न और वेस्ट, वेस्टर्न हेमिस्फेयर में डिवाइड करता है। यही इस पिक्चर में भी डिपिक्टेड है, आप देखिए, ठीक है। हेमिस्फेयर तो मतलब हमारे अर्थ के फोर हेमिस्फेयर्स हैं, आप याद रखिएगा। अब आइलैंड देख लेते हैं। आइलैंड क्या हो गया, एक piece of land which is completely surrounded by water, है ना, तो आइलैंड वो हो गया। अब आ, कुछ आइलैंड्स होते हैं स्मॉल आइलैंड्स जो कि वाटर में से ही इमर्ज कर जाते हैं, कुछ लैंड फीचर्स इमर्ज कर जाते हैं, जैसे कि अटोल्स। तो अटोल क्या हो गया, मतलब जैसे आप साथ वाली इमेज में देखिए कि आगे पीछे सब वाटर ही वाटर है, ठीक है। और क्या हुआ, एक सर्कुलर हमारा एक बन गया, आइलैंड्स की चेन बन गई, ठीक है। इसको बोल दिया हमने अटोल। क्यों? क्योंकि इसके अंदर भी वाटर है और इसके बाहर भी वाटर है और ये सर्कुलर शेप में है, इसलिए इसको अटोल बोला। अब ऐसे स्मॉल आइलैंड्स को क्या बोलते हैं, आइसलेट्स, स्केरीज, केज या फिर कीज, ठीक है। और जो आइलैंड्स रिवर या लेक में बनते हैं उन्हें बोलते हैं आइट या फिर होन, ठीक है। आ, ये जो वर्ड्स हैं आप इन्हें याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अब आर्कीपेलेगो देख लेते हैं। आर्कीपेलेगो क्या होता है, एक चेन ऑफ आइलैंड्स जो कि इकट्ठे ग्रुप होते हैं, ठीक है। अब आप अंडमान को देखिए अगर, ठीक है, अंडमान आइलैंड्स जो हैं वो भी क्या है, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं।
तो वो क्या हो गए हमारे आरपी आर्कीपेलेगो, ठीक है। हम अपने फिलीपींस जो है हमारी कंट्री, अगर उसे देखें तो वो भी क्या है, आर्कीपेलेगो, ठीक है। तो इसी तरह से आर्कीपेलेगो क्या हो गया, वो चेन या सेट ऑफ आइलैंड्स जो ग्रुप होते हैं साथ में। अब देखिए गल्फ क्या होता है, गल्फ वो पोर्शन होता है ओशन का जो लैंड में पेनिट्रेट करता है। इस इमेज में देखिए ओशन है और ओशन से ही लैंड के अंदर अंदर भी पानी जा रहा है, तो वो क्या हो गया, गल्फ। अब गल्फ के ही बहुत सारे टाइप्स होते हैं, क्रीक, गल्फ, बे और बाइट। ये चारों का मीनिंग सेम है, बस इनके साइजेस अलग अलग होते हैं। तो सबसे छोटा होता है क्रीक, फिर होता है गल्फ, फिर होता है बे और फिर होता है बाइट। उसी तरह से पेनिनसुला क्या होता है, एक लार्ज लैंड फॉर्म जिसके थ्री साइड्स पे वाटर हो, उसे बोलते हैं पेनिनसुला। जैसे हमारे इंडिया में भी पेनिनसुलर प्लेट्यू है। पेनिनसुला क्यों बोला, क्योंकि उसकी तीन साइड्स पे पानी है, ठीक है। Bay of Bengal, Arabian Sea, ठीक है, और नीचे आपके इंडियन ओशन आ जाता है, तो इसीलिए आपका वो पेनिनसुला बन जाता है, ठीक है। अब वर्ल्ड का जो हमारा लार्जेस्ट पेनिनसुला है वो है अरेबियन पेनिनसुला। देखिए यहाँ पे एक साइड पे इसके रेड सी है, एक साइड पे अरेबियन सी है, फिर गल्फ ऑफ ओमान है, पर्शियन गल्फ है, तो तीन साइड से ये पानी से घिरा हुआ है, इसलिए इसे गल्फ बोलते हैं। अब देखिए आगे स्ट्रेट क्या होता है। स्ट्रेट मतलब कि एक पतली सी वाटर की एक धार सी होएगी जो दो लैंड फॉर्म्स के बीच में से निकल रही होगी, ठीक है। दो बड़े बड़ी वाटर बॉडीज हैं, बीच में लैंड आ गई और उन उस लैंड में से भी वो दो वाटर बॉडीज कनेक्ट हो रही हैं, उसे क्या बोलते हैं, स्ट्रेट। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है, हमारे इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सा स्ट्रेट पड़ता है, पाक स्ट्रेट, ठीक है। तो पाक स्ट्रेट जो है वो किसे कनेक्ट कर रहा है, बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी को, ठीक है। तो आ, आप मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि जैसे ही ये वीडियो ख़त्म होगी आप आ, अपनी एटलस खोलिएगा या फिर वर्ल्ड मैप खोलिएगा गूगल पर और आप ये सारे एग्जाम्पल्स जो मैं आपको बता रही हूँ ये देखिएगा। अब आगे चलते हैं इस्थमस पे। इस्थमस क्या होता है, एक नैरो स्ट्रिप ऑफ लैंड जो दो बड़ी बड़ी लैंड मासेस को जोड़ रही हैं, ठीक है। क्यों अगर ये इस्थमस नहीं होता तो ये जो दो लैंड मासेस होती ये आगे पीछे जो पानी है या जो सी है उससे ये सेपरेट हो जाती। तो इस्थमस क्या कर रहा है, इन दो लैंड फॉर्म्स को कनेक्ट कर रहा है थ्रू लैंड ओनली, ठीक है। तो जो हमारे टू मोस्ट फेमस इस्थमस हैं वो है इस्थमस ऑफ पनामा और इस्थमस ऑफ सूज। इसी तरह से केप देखिए, केप होता है एक लैंड फॉर्म जो हमारे ओशन में पेनिट्रेट कर रहा है, ठीक है, या फिर रिवर में या लेक में। हमने गल्फ में क्या पढ़ा था कि ओशन लैंड में पेनिट्रेट कर रहा है। केप क्या है कि लैंड ओशन में पेनिट्रेट कर रही है, ठीक है। तो इससे आपको याद रहेगा। केप और पेनिनसुला में भी फिर डिफरेंस आपको पता चलेगा। अब देखिए पेनिनसुला में भी मैंने आपको बोलता है कि तीन साइड पे वाटर होएगा। केप में भी मैं आपको बोल रही हूँ कि ये पेनिट्रेट कर रहा है, दैट मीन्स इसकी तीन साइड पे वाटर होएगा और एक ही साइड पे लैंड होएगी। तो फिर डिफरेंस क्या है? केप जो होता है वो बहुत ही नैरो फीचर्स होते हैं, बहुत ही नैरो लैंड फॉर्म होती है जो वाटर बॉडी में पेनिट्रेट करती है, ठीक है। बट पेनिनसुलाज जो होते हैं वो जनरली लार्ज जो एरियाज होते हैं ना, लार्ज लैंड फॉर्म्स होती हैं वो होते हैं, ठीक है। वो ऐसे नहीं लगता कि जैसे वो ओशन में पेनिट्रेट कर रही हो, वो वो लैंड फॉर्म्स की तरह ही हैं, बस वो कवर्ड सराउंडेड हैं वाटर से, ठीक है। चलिए आगे वेदर और क्लाइमेट देख लेते हैं। वेदर और क्लाइमेट में भी बहुत सारा हमें कंफ्यूजन होता है। वेदर होता है जो हम डेली बेसिस पे अपनी चेंजेस देखते हैं अपने वेदर में, अपने जो आगे पीछे हमारा एनवायरनमेंट है उसमें। एनवायरनमेंट से मेरा मतलब है कि जो भी हमारे कभी बारिश हो रही होती है, कभी तेज़ धूप होती है, कभी आंधी चल रही होती है, तो इस इसको हम वेदर बोलते हैं। और क्लाइमेट होता है कि अगर हम लॉन्ग पीरियड पे उस वेदर को हम वो करते हैं, उसका डेटा बना के लगते हैं और इसका एक एनालिसिस निकालते हैं, इसका एक एवरेज रीजनल वेदर पैटर्न निकालते हैं, तो उससे क्लाइमेट बोलते हैं, ठीक है। जैसे अब क्योंकि हमें पता है कि KASHMIR क्या है, KASHMIR में मोस्टली स्नोफॉल होता है, तो हम KASHMIR को एक ठंडा रीजन मानते हैं। क्यों? क्योंकि वो हम क्लाइमेट के हिसाब से बोल रहे हैं, ठीक है। बट अगर हम वेदर पे जाएँ तो KASHMIR में भी गर्मी होती है, KASHMIR में भी धूप जब निकलती है तो कोई स्वेटर्स पहन के नहीं निकलता। बट अदरवाइज़ अगर हम क्लाइमेट पे जाएं तो क्लाइमेट के हिसाब से कश्मीरी KASHMIR जो है वो एक ठंडा, वहाँ का ठंडा क्लाइमेट है, ठीक है। अब आगे आज की दो स्टेट्स देख लेते हैं। पहली स्टेट है हमारी आंध्र प्रदेश, जिसकी कैपिटल है हैदराबाद। ये देखिए मैप में आंध्र प्रदेश हमारा नीचे वाली साइड पे, साउथ वाली साइड पे है। अब देख लेते हैं यहाँ पर थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इसे एग बोल ऑफ एशिया भी बोला जाता है, कोहिनूर ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। ये सेकंड लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है इस स्टेट की, मतलब कि इस स्टेट की जो बाउंड्री है जो, जो सी से मिल रही है वो सबसे सेकंड लॉन्गेस्ट है, ठीक है। मेजर रिवर्स जो है यहाँ पे, एक तो गोदावरी है और कृष्णा है। गोदावरी को यहाँ पे दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। स्टेट एनिमल जो है वो ब्लैक पग है। स्टेट फ्लावर यहाँ पे लोटस है। रामसर साइट्स में कोलेरू लेक जो है यहाँ की बहुत फेमस है। नेशनल पार्क है यहाँ का श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं Papikonda, Coringa, Kolleru, Krishna and Pulicat lake, ठीक है। दूसरी स्टेट आज की हमारी है अरुणाचल प्रदेश, जिसकी कैपिटल है ईटानगर। यहाँ पे बीस डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इसे लैंड ऑफ सनराइज भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले सन को देखा जाता है। इसे ऑर्चिड स्टेट ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। और अगर आप देखें तो इसका स्टेट फ्लावर भी ऑर्चिड ही है। ये ऑर्चिड की वेजिटेशन के लिए बहुत फेमस है। फिर इसे पैराडाइज ऑफ बोटानिस्ट भी बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे different type of medical herbs मिलती हैं, ठीक है। आ, उसके बाद लार्जेस्ट है सारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में से। हमारी कितनी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं आप नीचे आ, मुझे बताइएगा, ठीक है।
लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है यहाँ पे। मेजर रिवर्स को देख लेते हैं तो ब्रह्मपुत्रा यहाँ पे है, दिबांग जिसे सिकांग भी बोलते हैं वो भी यहाँ पर बहती है, और लोहित रिवर जिसे रिवर ऑफ ब्लड भी बोला जाता है वो भी यहाँ पर बहती है। स्टेट बर्ड यहाँ का ग्रेट हॉर्नबिल है, स्टेट एनिमल गायल है, मैंने स्टेट फ्लावर आपको ऑलरेडी बता दिया। नेशनल पार्क नमदाफा और मौलिंग है। वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज जो बहुत आ, हमारी इंपॉर्टेंट है वो है केन, मिहाओ, पखुई, सेसा, टेल और दिबांग। और टाइगर रिजर्व जो है हमारी नमदाफा, पके, कमलांग टाइगर, टाइगर रिजर्व्स हैं यहाँ पे। तो ये पांच क्वेश्चंस, नहीं छः क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपको दिए हुए हैं। इनमें से कुछ मैंने इसी वीडियो में पढ़ाए हैं और कुछ मैं चाहती हूँ कि आप इस वीडियो को ख़त्म होने के बाद इन क्वेश्चंस को ढूंढें ताकि आपकी नॉलेज और भी बढ़े और जब आप एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर हों तो ये सब फैक्ट जो हैं आपको उस time पे काम आए और आपको याद है कि हाँ हमने ये चीज़ें खुद से पढ़ी थी और आपको ये चीज़ें याद रहें। ओके, अदरवाइज़ मैं तो आपको ये सारे आंसर्स बता ही दूंगी। Thank you so much, keep studying hard and अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर दीजिएगा। Thank you.